इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम अपने PC में माई कंप्यूटर में जाते हैं तो यहां पर हमें हमारी hard disk device दिखाई देती हैं पर drivers नहीं दिखाई देती हैं उनके storage नहीं दिखाई देती उनकी तो यह क्या problem रहती है और इसका solution क्या है यह मैं आपको बताने वाला हूं तो वीडियो को आप पूरा देखेगा वीडियो को लाइक कर दीचेगा और चैनल को subscribe भी कर दीचेगा काई तरीके के error हो सकते हैं कि आपर कुछ लोग जो है त आपको बता दीआ हैं आपर के अगर आपका है तो एक तरफ हो गया जोसी conditions यहां पर ऐस होते है कि कभी-कभी ऐस होता है कि हमारी यहां पर windows वगएरा इंकरेप्ट हो जाती है तो इसकी वज़े से कभी-कभी यह शो नहीं कर पाते हो जाता है कभी-कभी ऐसा बहुत computer में होता है और बहुत से cases में नहीं भी होता है पर अभी जो हमारा error आ रहा है वो कोई error नहीं है यहां पर feature है जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं यह यहां पर hard disk आप देख सकते हैं hard disk drive is तो इस पर हमें जो है करना चाहिए यहां से आपको back लाना है और यहां पर अपने start के option पर जाना है और यहां पर control पैनल में जाना है और control पैनल में जाने के बाद आपके सामने ऐसा options आएगा तो यहां पर आपको view by category से इसमें कर लेना है तो large icons में यह small icon में तो मैं large पर कर लेता हूं अब यहां पर सबसे नीचे आपको जाना होगा और जैसे सबसे नीचे जाएंगे तो यहां पर आपको दिखाई देगा Windows Update इस पर चले जाना है यहां पर आपको थोड़े से net वगयर की जरुवत पड़ेगी और यहां पर अपने अपने new update को जो है इस्टोल कर लेना है जो भी error वगयर होंगे वो यहां पर fix हो जाते हैं तो बस इतना सभी process रहता इसका अगर यहां पर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर सकते हैं और channel को subscribe कर सकते हैं मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए